आप मेंसे कितने लोग हैं, जितने आस्था पर सुन रहे हो, जितने मोबाइल पर सुन रहे हो, फेस्बूक यूडूब पर सुन रहे हो, कितने लोग हैं आप मेंसे, जो मंदिर जाते होंगे, तो मंदिर में गंदगी देखकर वापीस सा जाते होंगे, कोई है ऐसा? अगर मंदिर आप जाते हो संकर जी के तो श्यू मंदिर में जाते हो अगर आपको कहीं गंदगी नजर आती है तो आप पोछा लगा कर जाते हैं यह चीछ आपने श्यू महाकुरण से सीख लिए कि शंकर के मंदिर गरम जा रहे हैं शिव के मंदिर गरम पहुच रहे हैं तो महापर एकदम सफाई रखना हमें शिव मंदिर में आनंद रखना अब भगवान शंकर की दृष्टी खुली क्योंकि इस्तुती रिशियों ने संतों ने साध्वों ने साधकों ने उपासकों ने करी दृष्टी खुली और जब दृष्टी खुली जैसे ही दृष्टी खुली तो नंदी की और दृष्टी गई भगवान ओभडानी भगवान शंकर ने देखा नंदी के आवाज लगाई नंदी नंदी ओ नंदी आवाज लगाई नंदी हिला नंद विश्ष प्रबल था जिसको भगवान शंकर ने प्रिया था प्रबल विश्ष नंदी फिर आवाई लगाई पर नंदी हिला नहीं थोड़ी दर बाद देवाजी देव महादेव जिनोंने कंठ पर को रखा था वोट कर खड़े हुए सारे रिशी साधू सन्यासी तपस्वी साधा कुपासक संत महात्मा सारे की सारे स्तूति गा रहे हैं संकर भगवान ने सबसे पहले नेत्र खोले तो उन साधू संत सन्यासी तपस्वी साधा कुपासक इस तूति गाने वाले पर नहीं गई भगवान की दृष्टी अगर भगवान की दृष्टी गई तो नंदी पर गई क्यों शुमापुरान की कथा करती है डों करने वाले और भजन करने वाले भगवान अच्छे से पेचानते हैं कि ये क्या कर दो गंते तक माला लेके बेड़ गया हो कौन फूल लेकर आया है और कोन दिल लेकर आया है और कोने वाला ले user को मालो बिल्कुल नहीं बताया जाता भगवान लो भगवान को ये ज्यांत है कि कोन मेरे लिए आया है और कोन स्वयम के लिए एक बात जरूर कहूंगा अभी शिव मंदिरों में जितनी तुम्हें भीड नजर आती है न ये दिखावे की भीड नहीं है ये शंकर के गणों की भीड है शिव के भक्तों की भीड है ये शंकर के भक्तों की भीड़, ये दिखावे की भीड़ नहीं है श्यू मंदिरों में, अभी जो तुम सोंबार की सोंबार दर्शन करते हो, शंकर भगवान के मंदिर में पश्यू पती वरत होते हैं, सोंबार का आनंद होता है, लोग मंदिर में पांच-पांच दिये लगा यह दिखावे की भीड़े नहीं है यह दिल से जुड़े हैं भगवान संकर से इसलिए सायद मेरा भूलेना मेरा ओगड़ी मेरा संकर दिल से देता भी है एक पत्र आया बड़ा सुनदा दे कुल्दीप से ने चिंता मन गणेश उज्जेन से आया कहीं बेटे होंगे आप यह है जरक खड़े हुई है माइक भी जीवा आपने लिखा है कुल्दीप जी कि शादी के लिए तीन वर्ष से घर के लोग परिशान थे आपने लिखा है अब भी बहा का क्रम हुआ है हो गया यहाँ पहले आये थे आप और दूसरी बार भी आयो जनवरी आया अक्टूंबर नवंबर दिसंबर तीन महिने में बाबा ने वापिस भुला लिया वेवा हो गया भाबा की बधाई बहुत-बधाई भी राजी श्री शिवा बाव आईए सात में बाव आईए है अच्छा दोनों आये श्री शिवाए बाबा की कृपा है शिव उपासना में इतना विश्वास जरूर है मेरा ये श्यु महा पुरान के प्रती समझ लो चाहे मेरे ओगरदानी के प्रती समझ लो मेरे शंकर के प्रती समझ लो कि दो साल से आप लगातार आस्था चेनल पर शिव महा पुरान की कथा सुन रहे हो और अगर मंदिरों में आप जारा रही है सुंबार की सुंबार तो ये दिखावे की नहीं है ये शंकर के गणूं की भीड़ है ये शिव भक्तों की भीड़ है और दिल से विश्वास रख कर एक पत्र और बड़ा सुंदर आया है मारा जी देखिए गुरुजी प्रिणाम में सुशिला पंचाल मुसाखेड़ी मयून नगर इंदोर सायों कहीं बेटे हैं क्या उन्हेंने पत्र लिखा है मेरे पती की नोकरी चली गही थी गुर्देव इस पत्र में लिखा हो गा सुंबर की अश्टिमी का एकत्तिस चावल के दाने एकत्तिस बेलपत्त एकत्तिस मूँग के दाने आपने चड़ाने का उपाय बताया था इस पत्र में लिखा है गुर्देव वो अश्टमी सुंबर की अभी गई है जिस पर मैंने यह किया था और जिस समय नंदिश्वर पर मैं मूँ के दाने चड़ा रही थी तभी मेरे पती की नोकरी के लिए आडर आ गया और मेरे पती की नोकरी लग गई यह पत्र में लिखा है बहुत बहुत बढ़ाई हो ओगरदानी की कृपा है अब दिल से करो तो आप बताओ सुंबर के इस्तिमी कब गई है अभी गई है अभी करे अब आप लोगों ने उसको अनुष्थान करा होगा और बाबा से विनए ही करी होगा आप दिल से इतना विश्वास रखो कि शिव मंदिर में जो भीड़ बड़ी है संकर के मंदिर में जो लोग जा रहे हैं यह दिखावे के नहीं है किसी के द्वारा भेजे गए नहीं है यह शंकर को दिल में रखकर शंकर के दर्वाजे जाकर शंकर को दिल से रिजा रहे हैं यह शिव के गण के सुरूप है यह शंकर की निंदा नहीं सुनने वाले में से यह शिव की निंदा नहीं सुन सकते यह संकर के भगत हैं शिव के उपासक हैं शंकर के भक्तों के आनंद में जैसे नंदी, भ्रंगी, श्रंगी, ये सारे जो शिव के गण हैं, उन नामों में मुझे विश्वास है कि जो शंकर की स्तूती कर रहे हैं, शंकर का बजन कर रहे हैं, शिव महा कुरान को नित्य श्रमण कर रहे हैं, ये मेरा विश्वास कहता है कि ये भी शंकर के गणों की गिंती में ही आएंगे, ये पीछे नहीं हटने वाले, ये शिव के अपने हैं, कोई दूसरे नहीं है, नंदी, भगवान शिव का ध्यान किसी पर नहीं गया, ना साधूप पर, ना संत पर, ना सन्यासी पर, ना तपस भी पर, ना साधक पर, ना उ काम किया है इन्होंने तो मैं बिवजी के नेतर खुले कब प्रफिक ड़ी कि क्योंकि मैं ने विश पिया पर इससे भी प्रफल अगर काम किसी ने करा है संसार के लोगों को बचाने का काम करा है तो जो नीचे बूंद गिरी है इस बूंद को जिनन्दी ने चाटा है इसने सबसे प्रवल काम किया इस्तूती करने वालों से ज़्यादा प्रवल है कर्म करने वालों अरे भाई इस्तूती करने वालों का तो क्या है जिसके गले में माला आती है लोग इस्तूती उसी की करने लागतें, भोलो सही है की गलत लागतें, तुमारे नगर में, तुमारे छेत्र में, तुमारे महले में, जो एमेले का चुनाव लड़ रहा है, जो सांसत का चुनाव लड़ रहा है, जो मंत्री का चुनाव लड रहा है, जो अध्यक्ष का चुना उलड रहा है कोई पार्षादादी का चुनाओ उलड रहा है तो जो जीत गया है सारे घर के लोग परिवार के तो लोग उसको पिनाएंगे फिर उसकी इस्तूती करेंगे उसका गुनगान करेंगे उसका भजन करेंगे कि उसने ऐसा करती अरे इस्तूती मेरे संकर करें मेरे ओगड़दानी मेरे तरकाल दर्शी मेरे केलाशी मेरे संभू करें इस्तूती और माला तो ये मिल सकती है मना नहीं वो कितने समय की होती है थोड़े समय की पर गुणगान भगवान का जो कर्म करा है नंदीन वो कहने के लायक नहीं हिर्दैस से लगाने के लायक है और भगवान मेरा ओघरदानी मेरा तरकाल दर्शी, मेरा कहलाशी, मेरा शिव, उठा और मेरा शंकर, मेरा वो घंदानी, मेरा शंबू, मेरा तरकाल दर्शी, मेरा कहलाशी और एक निवेदन आपसे करें, जैसे हम कहते हैं न कि मेरा शंकर ऐसा आपको भी दिल से कहना चाहिए, जम के बोलो मेरा शंका एक ही तो है जिसको अपन मेरा पैसा सकते है बाकी के तो सब सब मतलब के यार हम ने देख लिया जूटे नाते जूटे रिशते अरे जूटा है संसार हम ने देख लिया यह यह हम एक ही को तो अपना कह सकते है किसी किसी को इसमें भी लगता है कि गुरुजी मेरा संकर क्यों कहते है उनका है क्या तो तुम चाती ठोप के काओ कि मेरा है तुम भी काओ क्यों मेरा है बस मेरा है वो गड़दानी मेरा है मेरा है वो गड़दानी मेरा है नहीं किसी का और वो बंदू नहीं किसी का और वो शिवदानी बस मेरा है देखो बिश्वास रख करना तुमें पड़ेगा तुम खाओगे तो तुमारा पेट भराएगा और हम खाएंगे तो जम के बोलिये जरा हमारा भराएगा बेटा खाएगा बेटे का मा खाएगी मा का पिता खाएगा पिता का भाई खाएगा भाई का दोस्त का दोस्त का प्लेट सामने रखी है और प्लेट सामने रखी है तो क्या पेट भरा जाएगा जम के तो बोलो जरा भराएगा नहीं प्लेट रखी है और पेट नहीं भराए खाना पड़ेगा, कर्म करना पड़ेगा, रोटी का तुकड़ा तोड़ना पड़ेगा, मुख में डालना पड़ेगा मुख में डाल भी दिया तो दात से चवाना पड़ेगा जिब्या से उसका स्वाद लिना पड़ेगा, गले में उसको गटकना पड़ेगा महराज कर्म इंद्रियां भी कर रही है तो कर्म अपने को भी करना कर्म प्रधाने गीता जी में भगवान कृष्ट का है कर्म प्रबलत कर्म की प्रबलता हो कर सेवा तू लगन लगा के मन में सचा भाव कर्म प्रबलता हो भगवान शिवगय नंदी के पास में और नंदी के गले में बैया देकर शंकर भगवान ने कहा नंदी के कानों में उठो नंदी उठो एक बार ये कथा कहीं कहीं तो किसी ने कहा गुरुजी वो शंकर भगवान नंदी से क्या कहा था तो ये तो नहीं माल की नंदी से क्या कहा था पर इतना जरूर कहा होगा श्री शिवाय नमस्तुप्यों नंदी उठा श्यू जी को देखा आज बोले ना जी मेरी पीटे बेटने की जगा मेरे गले से लगे हुए नंदी ने पूछ लिया प्रभू क्या बाते आया आप मेरे गले लगे हो संकर भगवान ने कहा नंदी आज तुने सित्थ कर दिया कि शिव का गण कैसा होता है आज तुने सित्थ कर दिया कि संकर का गण कैसा होता है शंकर का गण, शंकर का भक्त, शंकर की उपासना करने वाला कभी किसी को कष्ट में नहीं देख सकता, ये तुने सिद्ध कर दिया मेरी बूंदें फिश्की नीचे गिरी और तुने जिव्या से पोच दिया शिवजी के शब्द सुने तो नंदी ने कहा प्रभू साप विच्छूफ इस बूंद को ग्रण कर लिये थे, वो जहरीले हो चले थे मैंने विचार करा, रिशीवर आ रहे हैं, गुरूवर आ रहे हैं वो भी पड़ा हुआ दिखेंगे, तु कुछ पा लेंगे, पाएंगे, संसार विशेला हो जाएगा भगवान इसलिए मैं उसको चाट गया, शिवजी ने वर प्रदान कर दिया, नंदी, मैं तुझे वर देता हूँ संपून विश्व के कल्यान के लिए तुने विश्दारन करा है जहां संकर रहेगा वहां तू रहेगा और सुन नंदी संसार में जिसके दरवाजे पर तू ले कर जाएगा ये शंबू वहां उतर कर उसका कल्यान करकर आएगा ये शंबू शिव कह रहे है नंदी इसलिए निवेदन है कई लोगों ने कहा गुरुजी आपने सुंबर केष्टिमी के दिन नंदी के सामने मुंक्यों चड़वाई 31 दाना तो उसका वर्णन सास्त्र आनंद में कर रहा है कित्ता तुम तो नंदी पे जान जो तुम तो अभी अपने आज जैसे दूला दुलेन की साधी हो एक छोरे की साधी होती है तो जब वो गोड़ी पे चड़ कर जब डूला नन कर जाता है तो तुम तो नंदी के सामने मुंक्यू बात करते हैं नगोड़ा घोरी पे जोंच लए तो उसके डाल गला के खिला तो अब तुम वो दूले की मा से पूछो माता जी, काकी जी ने, बुबा जी तुमने एको चने की डाल क्यों खिलाई पूछो वो गोड़ी के क्यों खिलाई वो गोड़ा के क्यों खिलाई पूछा जाये जरा कि उस गोड़ा गोड़ी के चने की डाल क्यों खिलाई तो क्या इसलिए खिलाई कि मेरा छोड़ा गोड़ी पे चड़ कर जाएगा जिसके दरवाजे पर जाना है इस चने की डाल को मैं खिला कर भेज रही हूँ कि कहीं इदर उदर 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 पड़ा हुआ समान ना खाकर मेरे छोड़े को लक्ष तक लेकर जाना और जिसके द्वार जाना है वहां तक पहुचाना हमने नंदी पर 31 मूँ क्यों चड़ा है कि शंभू मेरे हिर्दय की बात को याद रखना बहले नात मेरे नंदी श्वर भगवान मेरे चित्त में जो मन्द में चल रहा है इसको लक्ष तक पहुचाना और आप ही हो जो शंकर को मेरे दरवाजे तक लेकर आसकते हो इसलिए मन्द चड़ा है आप हो जो शिप को मेरे द्वार तक लासकते है कोई दूसरा नहीं नंदी को गले से लगा कितना पलित कितना आनंदित होंगे इसलिए सायद श्युमहा पुराण की कता कती है शंकर का नमोदन कता श्युमहा पुराण वंडन करती है सकंद पुराण में शंकर का पावन चरित्र कता है स्वयम भगवान शिव की लिला करती है कि एक वार रावन लंका धीपती कुवेर को जीत करा रहा था और रावन लंका धीपती जब कुवेर को जीत करा रहा था तबी बीच मारग में भगवान नंदिश्वर दिग गए केलाश पर गए और नंदी को देखा तो हस दी है नंदी को देखकर हस रहा है कि बताओ नंदी का मुख देखो सरीर मनुष्य का है और मुख बेल का लगा हुआ अरे जब ये नंदी हुए थे ना परत्वी से प्रगटे थे सुन्दर भालक थे बड़े सुन्दर इतने सुन्दर थे इतने सुन्दर थे शिव महापुरान की कथा कहती है जैसे मेरे भोले नाथ सुन्दर थे ऐसे नंदी सुन्दर थे शिलाद ब्रामन के गर में जब जनम उख इतने सुन्दर इतने सुन्दर इतने सुन्दर कहते हैं देव लोक में जितनी अपसराएं थी वो नंदी को देकर उनकी और आसक तो हो जाते हैं इतने सुन्दर्त के भगवाई अब लोग कहते हैं ये गण हुनने कोई सी पुस्तक लिखी है क्या हमारे यह तो पड़े लिखे लोग पुस्तक लिखते है पर शंकर भगवान के गण कोई पुस्तक लिख सकते हैं क्या कोई आखों से चार कोई मूडा से पांच कोई छे कोई का पाऊ नी कोई का हाथ नी कोई का पेट नी कोई की जाती नी ये कोई पुस्तक लिख सकते हैं हाँ शंकर भगवान के गंड नंदी ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था काम शास्त्र उन्होंने भी लिख दिया एक शास्त्र लिख कर दे दिया देव लोग की अफसरा हैं देव लोग की देवताओं के धाम में निवास करने वाली अफसरा है नंदी को देखर इतने आनन्द में इतना सुंदर वालक इतना सुंदर वालक इतना सुंदर इतना सुंदर इतना सुंदर जितने मेरे देव अधिदेव महादेव सुंदर क्योंक इतने सुन्दर हैं जो करपूर गोरब करपूर के शुरूप की तरह नंदी भी इतने सुन्दर मेरा शंभू भी इतने सुन्दर मेरा विश्वनात मेरा महांकार राजा मेरा कैलाशी मेरा कुवेर भंडारी मेरा कुवरेश्वर महारे इतना सुन्दर नंदी भी सुंदर शिवजी सी अब नंदी को देखकर सब आ सकते हो जाए तो नंदी ने विचार करा कि अगर मैं इतना सुंदर रे गया और शंकर जी की सेवा में रहा और लोग शिवजी के दरशन करने आए शिवजी के धाँ में पहुँछे और मुझे से मिले यह अच्छी बात थो गी ना उनोने शंकर जी से का अई भोले ना शीवजी ने का मांग तुझे क्या चाहिए तपर भू तपर भू हाँ मेरा चेहरा पशु का करदू बेल का करदू वर्षब का करदो शीव जी ने का इतने सुन्दर नंदी का चेहरा अगर मैं विर्षप का बनाऊंगा बेल का बनाऊंगा अच्छा लगेगा नंदी का लिगा सैppen improvis सिव जी ने कड़ को ठीक है है सितने गण तुमको पीछे उह पोटों में दिख रहा है जितने एक भी सैसा ठीकाने का दिख रहा है एक वी यह कहीं कहीं का ठिकाने का दिखरा हो की है, तुम किसी को दुक्वांसा सुंधरी का अवार्ड होता है, हाँ जो भी हो गवान, इसा कोई अवार्ड में सेकात को देना हो तो बता हूं, जित्ते गण दिख रहा है हो तुमको। शिव जी के गणों में कोई है तो आचत सुन्दर सवें साब सुन्दर है तो कैसे कह सकते हो कि सब सुन्दर है शिव महापुरान की कता में कहा है सत्यम शिवम सुन्दर मतलब जो सत्य के मारग पर चलता है उसको शिव मिल जाता है और जिसको शिव मिल गया उसका जीवन तो वेसे ही सुन्दर हो जाता है तो हमको लग रहा है कि ये सुन्दर नहीं है हमको लग रहा है कि इनोंने रूप बदल कर रखाए कोई बारा हाथ रखे कोई पाउं रखा कोई सिदका पर इनकी सुन्दर था भले हमें लगे कि ये सुन्दर नहीं दिख रहे पर ये रदय के सुन्दर संसार में दो तरह के लोग होते हैं साथ एक सुन्दर तो बहुत दिखें बहुत सुन्दर साथ अरे उनकी बव एसी जोड़ार और उनकी बेटी एसी जोड़ार ने उनका छोरा इत्ता जोड़ार ने उनकी काकी एसी सुन्दर एसी सुन्दर इत्ती बढ़िया फिर फिर क्या थे बो उपर रहे रहे या पर नीचे रहे रहे मतलब केवल चेहरे की सुन्दर था थी पर भीतर की सुन्दर था नहीं हो भीतर की सुन्दर था नहीं हो है है और है हो सुद्रत नंधी नंदीने का नई-अने प्रभू मेरे को यह शुरूप नहीं जी मेरे को तो आप पशु का शुरूप लग Alt-are यह तूहर हमें कुछ नहीं कि आप तो अपना बनातर रखो जैसे हैं आपके रहें बस भगवान ने उसको वर्षब का मुख लगा दिया नंदी का मुख बेल का मुख लगा दिया महाराज सामने से लंकादी पति रामन आ रहे थे तो कहां से आ रहे थे कुवेर को जीत कर अब कुवेर पर आक्रमन करकर कुवेर पर विजय प्राप्त करकर कुवेर को जीत कर आ रहे थे तो इनके भीतर हिंकार आ गया लंका धीपति रामन के भीतर अब इमान जब कोई जीत कर आता है ना कुछ ना कुछ जीत कर आए भले चाहे तुम चुनाओ जीत कर आओ, चाहे पद जीत कर आओ, चाहे कोई बस्तू जीत कर लाओ, चाहे कोई समगरी जीत कर लाओ, चाहे तुम कुछ भी एक वो साधरन से पहले होता था था न, एसे तखत पे पाउडर का डबर रख देते, सागुन धर देते, एक आद्दो समान और धर देते, सरप की थेली, और एसा उसमें रिंग रहता, एसा फेकते उसमें अगर रिंग आ गया, तो समान जम के तो बोलो, तुमारा, बद वो रिंग अगर उसके गिर गया, तुमारा समान, अब लोग उसको चार रिंग ले ले ले, आमको दो रुपईया का चार रिंग लिया, और ये केक फेक है, और पाउडर का डिपा जेसे उसको खुल ग पूलेगा जब तो घर नहीं जा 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 और घर गया ना वो जो पावडर का डबा दिया कि इतने में घर के लोगों ने मम्मी ने पूछ लिया चोरा कहां से लाया फिर तनी गया वे तो छोरा कहां तुम देखना जो दूला होन गोड़ी पे जाए ना ये बैसे गोड़ी पे वेटा वेटा यूँ चो जाए फिर जैसी इनकी कोई निचावर करने आये दस रुपर से तो यूँ चो जाए तो फिर यूँ चोरा कहां से लाया तो फिर तनी गया वो तो मेने रिंग फेका इतना लोग लगा था एक के भी नहीं आए नो महरे पाउडर का डिपबा ही लिए अब इसने तो कह दिया पाउडर का डिपबा आ गया वो इसकी मम्मी के समझ में आगे तीन दिन से वो दो रुपिया नहीं दिया अब इके दो दो के पाउडर न दिया रावन को थोड़ा सायंकार आ गया वे इस होतो लंका दी पदि-वर विमान तो था बहुत था पर आज बिजय प्राप्त करकर आ रहा है आज जीत करा रहा है कुबेर का खजाना जीत करा रहा है और जो अलका पुली से जीत कर आ रहा था और सामने नंदिश्वर आ गए भगवान संकर के गण आ गए और जो नंदिश्वर आए जो शिव के गण आए इसने कुरोध में आकर अंकार की भाषा कह दी अरे कौन हो तुम कौन हो नंदि ने कहा तुम मुझे पैचानते नहीं हो रामन नंदि को कई बार मिल चुके थे क्योंकि रामन किस की अरादना करते थे शिव जी की जब रामन भगवान संकर की अरादना करते तो नंदि से मिले होंगे की ने मिले होंगे कई बार मिल चुके थे पर व्यक्टी जब जीत कराता है और व्यक्टी के भी तरह हंकार आजाता है तब वो पूछता है तुम कौन अम तो तुमारे मुहले मुथ रहते हैं ये उपर किराई के मकाम में तुम नहीं पह Tiffanyff तुम कौन मतलब जीता है अब इमान आ गया अहंकार आ गया तुम कौन हम तो आप के मोले में रहते हैं हम तो आप की कालों नहीं में रहते हैं आप की छेत्र में रहते हैं और आप तो हमारे यहां दो-चार वरा के चाई भी पिके गए और तुम ही पूछ रहे हैं तुम कौन अब रावन के नंदी से तुम कौन तो नंदी ने कहा लंका धीपती लंकेश क्या तुम भूल गए मुझको शिवगण नंदी हो में इतने में लंकेश के मुख से निकल गया हसकर ठाहा का लगाकर रावन ने कहा रावन सहीता में लिखा है आप पड़ सकते हो रावन सहीता में लिखा है कि लंका धीपती रावन ने ठाहा का लगाया हसा और हस्ते हुए कहा जर अपना मुख देखा है तुमने अपने मुख को देखा है आपना बहुत अंतर है महाराज जो बार बार मुख दिखाने की बात करेना वो रावन है और जो स्वयम अपना मुख दरपन में देख ले वो दश्रत है दरपन जी ने सिंगासन पर बैट कर दरपन बुलाकर अपना मुख देखा था और देखा की मेरे बाल स्वेत होगा है दरपन दश्रत जी ने जो खुद का मुख देखा वो दश्रत है जो स्वयम का मुख देखे वो राम है जो स्वयम का मुख दरपन में देखे वो कृष्ण है जो दरपन में स्वयम अपना मुख देखे राम वो दश्रत है और जो दूसरे को मुख देखने का कहे वो रामन और क जैसे रामण को भी कहा था तुम मेरा होकर मुझे ग्यांदेता है जा ज़रा दुर्पन में मुंग देख अपना और रामण ने नंदी को भी कहा था शंकर भगवान के गण को भी कहा ज़़ो ए जरा दोसरे को मुग देखने का कहें दूसरे पर उंगली उठाए जरा मुग देख करा जरा मुग देख करा समझ लेना वो रामड ही हो सकता दूसरे पर उंगली उठाने से पहले, दूसरे पर अपशब्द कहने से पहले, दूसरे पर ताना देने से पहले, दूसरे को गाली देने से पहले, दूसरे पर अपशब्द कहने से पहले, दूसरे पर लांचन लगाने से पहले, दूसरे को बानियों से अपशब्द कहने से प वो रामन राक्षास का, असुर प्रवत्ती का, हम क्यों कहें? अरे तेरा ही दिया मिने काया पिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है. क्या किसको रोई है चादर तान के रोई है एक भक्त आया था आगरासर कि तीन इदर चिपका गिया तीन इदर चिपका गिया एक में लिखा है तेरा क्या होगा रे काली अरे क्या किसको रोई है चादर तान के सोया जो जो शुमा पुरान में बोलते है नवो वो सुने लिखे लिए आया और चिपका के चले गए तुम ने खकुरी की चिपका गुरु जी कभी-कभी कथानी होती है ना तो लोग पढ़के ही चले जाएंगे नहीं सुनेंगे पढ़ेंगे तो सब जिब का यह आचा संकर जी के जित्ते भगाते हैं नहीं सभी इनसे कम जो आए नहीं है इनसे कम नहीं हो साथ और सब अब आट डस माता है मिलके वो कुवां के पास में पत्थर उन पड़े उसी पे बेट के घर से टिफिन लाई होईगी तो बोजन कर रही होगी हमने मन में सोचा बताओ कैसे पत्थरों पे बेट ही होगी कैसे बोजन कर रही होगी कंकरी कंकर तो सब दो हैं कैसे विचान कर रही कि हमने अंदर से उसको बोला, आकाश को कि, आकाश बोल किया, उसको अच्छी वाली जगह पे बेट के बोजन कर लो, जहां पर अच्छी साफ जगह, तो वो तो कहा, नी, नी, आतो बो, सब चला, नी, आतो, सब चला, अब मन ऐसा दुखे की एका लड़ू लुडग गिया, मान लो, कभी-कभी हो जाता है, उसमें, तो एक बार वो, कहां, वो नरवधा जी का, तट बढ़वानी का है, खल घाँट, वाह खडघाट साइट कथा हो रही थी, और जजमान बोले कि गुरुदेव, गुरुदेव, हमने क्या है, तो कहे, गुरुजी, यहां पर अपन सब मिलके, हमारा मन है कि सारा कारे करता हुआँएं, मिलके यहां दाल वापला बनाएं, दाल बाती बनाएंगे, ठीक है बनाई लो और बनाओगे नरबदा जी का घाट माई को घोग लग जाएगा बोजन कर लें कोई बात में बनाओगा अब उन्हें साम पड़ा बापला होन बनाया और बापला बना ने बढ़िया सिक्सिकाकर बढ़िया जोरदार तैया और जो तैया ने सब जो खाना बाली बाल निकना अब बाली बाल निकना अब जो बाल निकना तो बापला घबरा गया बापला में बाल अब सब के लगा कि यहां तो कुछ गरबड हो गया अब ये तो बोले गरबड हो गया पर हमने जिसने बापला बनाया उससे पूछ इदर रहे पर बापला में बाल कहा से इत्ता सारा तो के एक बाफला हम बना के इसे रखे थे वो लुड़क गिया लुड़क गिया तो आगे गया तो हम गए तो हमने का भगवान का चमतकार हो गया एक की जगा दो बाफला मिल गया तो हमने का एक से दो कैसे हो गया यही तो समझ भी जाया नरब दे हार एक की जगा दो बाफला हो गया हमने का जरूर किसी बच्चे की विचारा की जमाल उतारी होगी लोया में भरी होगी उका गोला बनाया होगा उके धरा होगा और यह गया तो उके भी उठा के उबाल दिया अब ये तो समझे चमतकार हो गया नरब दिहार दो दो बाप ले घार अब इनके बने गोए तेरे सम्भु अब इनने जहां तुमारी मर्दी पड़े है अब नंडी को देखकर लंका दी पती रामन को थोड़ा सा अभीमान जुआया और अभीमान किश्व देखकर अभीमान किश्व नंदी को क्रोधा गया और नंदी न कहा अब देखो नंदी शिव के साथ रहते हैं तो नंदी भले वर्षप का मुख लगा हो पर हिर्दय निर्मल है महरा सत्यम शिवम सुन्दर नंदी सुन्दर रहते हैं जो शंकर की अराधना करने वाले होते हैं शिव का भजन करने वाले होते हैं शिव की अराधना करने वाले होते हैं शिव तत्व को जानने वाले होते हैं शंकर के मंदिर जाने वाले होते हैं, शंकर पर एक लोटा पानी चड़ाने वाला, एक बिलपत्र चड़ाने वाला, शिरका भीशेक करने वाला, शंकर का अनुमोधन करने वाला जो होता है, वो भीतर से बहार से कैसा भी दिखे जब पर भीतर से वो निरमल होता है, उसके भीत कि दुन सुन के मैं काजी नगर ये आजी हूँ कि दुन सुन के मैं काजी नगर ये आई हूँ कि दुन सुन के अजी हूँ जगर ये आई हूँ कि दुन सुन के अजी हूँ आई हूँ झाल झाल